नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक में गुरुजी में। फ्रेंड्स फ्रेंड्स अभी आपका यूपी टेट का रिजल्ट आ चुका है, आप लोगों ने देख लिया होगा। आशा करता हूँ दोस्तों मैक्सिमम बच्चे, काफ़ी बच्चे स्टूडेंट्स पास हो चुके हैं यूपी टेट के एग्ज़ाम में। दोस्तों जिन बच्चों ने यूपी टेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया है उनको ढेर सारी शुभकामनाएँ और बधाइयाँ। दोस्तों नेक्स्ट स्टेज का आपका जो रिटन का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। दोस्तों जो बदलाव किए गए हैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ आज इस वीडियो में। दोस्तों कृपया वीडियो को लास्ट तक देखें और बहुत ही बम्पर भर्ती आई हुई है यूपी गवर्नमेंट की तरफ से आप सभी असिस्टेंट टीचर्स के पद के लिए। दोस्तों उनहत्तर हज़ार पोस्ट आई हुई है, तो मुझे लगता है जितने भी बच्चे क्वालिफाइड हुए होंगे अगर वो थोड़ी सी मेहनत कर देंगे तो उनका आराम से जो है ये एग्ज़ाम निकल जाएगा और वो टीचर बनना जो उनका सपना है, जो अध्यापक बनना चाहते हैं, आराम से बन सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो में बात करता हूँ पूरी कितनी वैकेंसीज़ है, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है दोस्तों और कब से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, इसकी भी बात करूंगा पूरी वीडियो में। कृपया वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। और जो मेरे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं इस यूट्यूब चैनल पर, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बगल में बने बेल आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों, ताकि लेटेस्ट जॉब या लेटेस्ट कोई इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों जो आपका फॉर्म है ये उनहत्तर हज़ार वैकेंसीज़ का, उसका जो आपका फॉर्म भरने का डेट है वो दोस्तों कल से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि छः दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह, छः दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। और जो लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने का वो बीस बीस दिसंबर है। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहता हूँ जो बीटीसी के कैंडिडेट हैं या बीएड कैंडिडेट हैं वो सब इसके लिए एलिजिबल है अगर वो टेट क्वालिफाइड है। यूपी टेट दो हज़ार अट्ठारह आपने जो अभी एग्ज़ाम दिया है, अगर आपके अच्छे मार्क्स आए हुए दोस्तों या क्वालिफाइड हैं तो फॉर्म को जरूर अप्लाई कीजिएगा सेकेंड पेपर के लिए। और इसके अलावा बताना चाहता हूँ जिसका रिजल्ट अभी रुका हुआ है, चाहे वो बीटीसी कैंडिडेट है चाहे बीएड के कैंडिडेट हैं, तो बीएड वालों को तो मैक्सिमम लोगों का रिजल्ट आ चुका होगा, लेकिन बीडीसी बीटीसी के बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनके रिजल्ट नहीं आए हैं लास्ट सेमेस्टर के। दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है, वो वेट कर लें, अगर उनका रिजल्ट 20 दिसंबर से पहले आ जाता है तो वो इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो जाएंगे और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों इसकी जो फॉर्म फीस है वो जनरल ओबीसी के लिए छः सौ रुपये रखी गई है, वहीं पे एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये रखी गई है और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनके लिए जीरो फीस दोस्तों, कोई फीस नहीं लगेगी। जॉब लोकेशन दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश है, यूपी का एग्जाम है तो यूपी का में ही जॉब लोकेशन दोस्तों रहेगा। जो एज लिमिट दोस्तों बात करता हूँ तो maximum age limit forty years है दोस्तों। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखिए उनहत्तर हज़ार पोस्ट है दोस्तों। यूपी गवर्नमेंट की तरफ से बहुत बड़ा तोहफा है आप लोगों के लिए। तो अभी आप लोग जितने लोग भी तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट टीचर के लिए या यूपी यूपी टी टी के लिए, सब लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी की दोस्तों बात है। पोस्ट नेम दोस्तों बात करता हूँ तो असिस्टेंट टीचर है। पे स्केल तो आपको पता होगी टीचर्स की जो होती है एज पर रूल्स वही मिलेगी आपको। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की दोस्तों बात करते हैं तो candidates having graduation degree in any stream along with two years DElEd BTC exam pass candidates and those who have qualified primary level C TET oblique UP TET examination will be eligible for this post.
इसके अलावा दोस्तों आपको दिखाता हूँ क्या ऑफिशियली एक नोटिफिकेशन आया हुआ था जो आपने एग्जाम न्यूज़पेपर की कटिंग में भी देखा होगा, उसके बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं क्या आया हुआ है दोस्तों, वहाँ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देखिए दोस्तों आपके सामने ओपन कर दिया हूँ। देखिए उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के लिए छः तारीख से भरे भरे फॉर्म, परीक्षा छः जनवरी को। दोस्तों जो परीक्षा की तिथि है वो भी आपको घोषित कर दी गई है, छः जनवरी को आपका इसका एग्जाम हो जाएगा दोस्तों। सहायक अध्यापक भर्ती विज्ञापन पाँच दिसंबर को, जी हाँ दोस्तों विज्ञापन पाँच दिसंबर को आया है, आप लोगों को पता होगा क्योंकि चार और पाँच दिसंबर को रिजल्ट का डेट था तो रिजल्ट का सर्वर अभी डाउन चल रहा था, लेकिन आज तो फिलहाल सर्वर बहुत अच्छा चल रहा है दोस्तों। जिन्होंने भी अपना रिजल्ट अभी तक नहीं चेक किया है वो चेक कर ले। और दोस्तों छः जो आपका नेक्स्ट एग्जाम होने वाला है नेक्स्ट लेवल का, उसकी तैयारी में दोस्तों लग, लग जाएँ। दोस्तों आवेदन करने का जो लास्ट डेट बीस तारीख तक आपको मिल रहा है वो तो आपको पता ही होगा। और दोस्तों का परिणाम जो आएगा, रिजल्ट आएगा इस एग्जाम का, वो बाईस जनवरी को हो जाएगा दोस्तों, घोषित हो जाएगा और छः जनवरी को आपका एग्जाम होगा। दोस्तों इस, इसमें और दिखाता हूँ आपको क्या चेंजिंग आएगा दोस्तों। पहले सबको दोस्तों मालूम था कि ये है जो आपका रिटर्न एग्जाम एग्जामिनेशन होगा, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। पिछली बार की तरह किरकिरी ना हो जाए इसलिए तीन महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं दोस्तों, इसके बारे में बात करने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे परीक्षा आपकी ये बहुविकल्पीय होगी और पहले से कोई कटाफ इसकी निर्धारित नहीं की जाएगी। और तीसरी बात दोस्तों, उत्तर पुस्तिका नहीं मिलेगी आपको, ओ एम आर सीट मिलेगी जिसमें आपको कलर करने होंगे सर्किल्स को, जो आपके आंसर सही होंगे। तो दोस्तों जैसे आप रिटर्न का एग्जाम देते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों का, वही सेम प्रोसेस इसमें होने वाला है दोस्तों। कोई भी लिखित परीक्षा इसकी नहीं होगी कि आपको पेन से लिखना पड़ेगा कॉपी में, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। बहुविकल्पी क्वेश्चन आपको मिलेंगे और उसी के बेस पे आपको एम आर सीट में आंसर, आंसर बुकलेट सीट में आपको वहाँ पे गोला फिलअप करना होगा, सर्किल फिलअप करना होगा दोस्तों। और दोस्तों बात करते हैं तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि पिछली बार जो परीक्षा हुई थी उसमें गड़बड़ी मिली थी, लेकिन ऐसा दोस्तों नहीं है। अब की बार उम्मीद करता हूँ कि UP Government बहुत ही अच्छा प्रोसेस लेके आई है और उम्मीद है दोस्तों जिस तरह से आपके नॉर्मलाइजेशन करके मार्क्स मिले हैं आपको और आप क्वालिफाइड हुए हैं, उसी तरह से अच्छी मेहनत के साथ दोस्तों आप इस, इस एग्ज़ाम को भी क्वालिफाई करेंगे। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ जो इसका परिणाम है आपका बाईस जो है जनवरी को घोषित किया जाएगा और आपका एग्ज़ाम की जो डेट आपकी रखी गई है अभी छः जनवरी आपको मिल रही है। तो छः जनवरी के हिसाब से दोस्तों तैयारी आप करना स्टार्ट कर दें। छः तारीख को आपका रिजल्ट आ गया है, आपके पास टोटल वन मंथ का टाइम है, तो अब दोस्तों लेट ना करें और तैयारी में लग जाएं ताकि आपका ये एग्ज़ाम आसानी से निकल सके। और दोस्तों ये सरकार का सबसे बड़ा फैसला है, सरकार भी इसके लिए बहुत ही परेशान है क्योंकि UP Government की में जो है देखा होगा आपने कोई भी एग्ज़ाम इस समय क्लियर नहीं हो पा रहा है, लेकिन उम्मीद है कि इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में सरकार पूरी तरह से अपना जो है जोर लगा दिए दोस्तों। और उम्मीद करता हूं कि ये अब की बार आपको बहुत जल्द ही दोस्तों फाइनल हो जाएगा। और जितने भी अभ्यर्थी इसमें शामिल होने वाले हैं, जिन्होंने थोड़ी सी भी मेहनत की होगी, वो आराम से टीचर्स के जो पोस्ट हैं उस पर अपना पद जो है प्राप्त कर लेंगे दोस्तों। और आप सभी को दोस्तों बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन्होंने टेट क्वालिफाई किया है और जो एग्ज़ाम की तैयारी में जा रहे हैं दोस्तों, एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हुए हैं नेक्स्ट स्टेज के लिए, उन सभी को दोस्तों बेस्ट ऑफ लक। ओके दोस्तों, अब फिर मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, best of luck for your examination.